स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे channel P K Mantra English classes पर। मैं Prabhat Kumar Singh आज लेकर आया हूं आप सबके लिए essentials of english grammar and composition के exercise 29 के सॉल्यूशन को लेकर। चैप्टर का नाम है the correct use of some adjectives और इसमें है fill in the blanks with each, every, either और neither. तो इनमें से जो है वो आपको एक छांट करके लगाना है। चलिए इसको शुरू करें, थोड़ा सा परिचय दें इसके बारे में। उससे पहले अभी आपको ऊपर आई बटन में एक लिंक नज़र आ रहा होगा इसी बुक के exercise 28 का, उसे आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देख लें। बाकी इसके बाद इसके बुक का प्लेलिस्ट आएगा, वहाँ सब एक्सरसाइज आपको एक साथ मिल जाएंगे। इसके अलावा Grammar का एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा, उसमें टेंस, वॉइस, नरेशन, ये सब आपको इजी वे में समझने के लिए जितने भी Grammar Topics हैं वो सभी मिल जाएंगे। बाकी आप प्लेलिस्ट में जा कर के, अ, नीचे भी आपको डिस्क्रिप्शन में सारे प्लेलिस्ट मिलेंगे जितने भी हमारे चैनल पे, उम, जिन बुक्स के सॉल्यूशन मिलते हैं। चलिए, each और every दोनों का अर्थ होता है प्रत्येक, ये तो आप जानते होंगे, लेकिन each का प्रयोग दो के साथ भी हो सकता है और अधिक के साथ भी हो सकता है, लेकिन every का है, every का यूज़ है कि वो हमेशा दो से अधिक के साथ ही होता है, ठीक है, वो केवल अधिक के साथ होगा। either मीन्स दो में से कोई एक, neither मीन्स में से मीन्स दो में से कोई नहीं, नन ऑफ द टू, और either means one of the two, ठीक है। तो आगे बढ़ें, इसको शुरू करते हैं अब। Dash of the two boys was fined, है ना, each of the two boys, ठीक है। अब कहेंगे कि सर either हो सकता है, either of the two boys was fined, देखिए वो भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि फाइन जो है तो प्रत्येक को किया गया इस अर्थ में, बाकी either भी हो सकता है, लेकिन each यहाँ बेस्ट आंसर है। Dash seat is, seat in the hall was occupied, every seat है ना, हॉल है तो दो से अधिक होंगे ही, तो किसी का भी कर सकते हैं, लेकिन दो में each का हमें करना रहता है। आगे बढ़ेंगे, नंबर थ्री में है dash man wants to rise his life, है ना, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर आपको every हो जाएगा। क्यों? every मैन जो है वो मैन तो सभी चाहता है ये, है ना, तो every man wants to rise his in his life, हर व्यक्ति अपने जीवन में ऊंचा उठना चाहता है। Dash accusation is true, every accusation. अगला है dash soldier was at his post, तो every सोल्जर। सब अधिक में, ज़्यादातर में जो है ना अधिक में हम लोग every का यूज करते हैं, each का प्रायः दो में, वैसे हो सकता है अधिक में भी, है ना। डैश साइड वन, है ना, either साइड वन। अब जीतने वाली बात देखिए यहाँ पर each बिल्कुल नहीं हो सकता, दोनों साइड तो जीत नहीं सकता, कोई एक साइड ही जीतेगा। तो यहाँ पर जैसे ऊपर मैंने एक जगह कहा था कि either भी हो सकता है, each भी ठीक है, ठीक है। Each day has its, its duty, है ना, ये जो है मुहावरों में है इसलिए इसको each लगाना बेटर है, बाकी every भी हो सकता है। She visited us dash थ्री डेज है ना, every थ्री डेज देखेंगे every second Saturday of every month is a holiday ऐसा लिखा रहता है, तो इसमें यही होगा। Five boys stood in each row है ना, each रो यहाँ पर जो है सो हो जाएगा। आगे है you can take dash side है ना, either साइड neither साइड दोनों साइड, तुम दोनों में से कोई नहीं ले सकते। वैसे either ज़्यादा बढ़िया है इसलिए हमने इसको पहले नंबर पे रखा है। आगे है इलेवन नंबर में आपको dash boy must take his turn है ना, every बॉय है ना मस्ट टेक हिज टर्न। वैसे each बॉय भी हम लोग लिख ले तो कोई दिक्कत नहीं है। Dash boy was given a prize, each boy was given, एक हमने इसमें लगा दिया। डैश पेन विल डू क्या हो जाएगा, either पेन विल डू, कोई एक मतलब दोनों ठीक है, कोई एक से काम चल जाएगा है ना। फिर आपका second last dash knife is of any use है ना, neither नाइफ कोई भी चाकू इसमें से यूज़ का नहीं है। अगला है on dash occasion I just miss the target, on every occasion I just miss the target, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर समाप्त हो गया। उम्मीद करता हूँ आपने मिला लिया होगा, कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी। फिर भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो कमेंट करें, मैं रिप्लाई ज़रूर देता हूँ। लेकिन कमेंट में क्वेश्चन लिख दे तो मेरे लिए आसान होगा, नहीं तो फिर बुक निकालो, एक्सरसाइज निकालो, फिर क्वेश्चन देखो तो थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है। और चैनल पे नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल में ऑल को प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और पहले के वीडियोज़ आपको ढूंढने में आसानी हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।